Hello everyone, my name is Jaishankar Kumar and welcome to my channel. So guys, आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं एक पोएम का objective question answer जिसका नाम है ode to autumn. इस पोएम का फर्स्ट क्वेश्चन है to autumn is written by. इसका मतलब होता है टू ऑटन किसके द्वारा लिखी गई है? तो टू ऑटन John Keats के द्वारा लिखी गई है। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है John Keats was born in the year. इसका मतलब होता है John Keats का जन्म किस ईयर में हुआ था, किस वर्ष हुआ था? तो John Keats का जन्म सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में हुआ था। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है John Keats died in the year. इसका मतलब होता है John Keats की मृत्यु कब हुई? तो John Keats की मृत्यु 1821 ईस्वी में हो गई। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है ode to autumn is a poem of dash. इसका मतलब होता है ode to autumn किस प्रकार का पोएम है? तो ode to autumn एक नेचर पोएम है, नेचर से संबंधित पोएम है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है ode to autumn is a dash. इसका मतलब होता है ode to autumn क्या है? तो ode to autumn एक पोएट्री है, एक पोएम है। इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है autumn is the close friend of the maturing dash. इसका मतलब होता है ऑटन किसका क्लोज फ्रेंड है? तो ऑटन सन का क्लोज फ्रेंड है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है Keats is a dash poet. इसका मतलब होता है कीट्स किस प्रकार के पोएट हैं, कीट्स किस प्रकार के कवि हैं? तो कीट्स एक रोमांटिक पोएट हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है autumn is a season of mellow dash. इसका मतलब होता है ऑटन किस चीज का सीजन होता है? तो ऑटन मेलो फ्रूटफुलनेस का सीजन होता है। इस सीजन में मीठे मीठे फल आते हैं वृक्ष पे, पेड़ पे। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, Keats call season of mist and mellow fruitfulness to dash. इसका मतलब होता है कीट्स किस सीजन को मिस्ट का सीजन और मेलो फ्रूटफुलनेस का सीजन कहते हैं। तो कीट्स ऑटन को मिस्ट का सीजन और मेलो फ्रूटफुलनेस का सीजन कहते हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash was a great lover of nature. इसका मतलब होता है कौन नेचर के ग्रेट लवर थे, नेचर के बहुत बड़े प्रेमी थे। तो John Keats नेचर के बहुत बड़े प्रेमी थे, नेचर के ग्रेट लवर थे। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, autumn starts with the departure of the dash seasons. इसका मतलब होता है ऑटन जो सीजन है किस सीजन के खत्म होने के बाद आता है। तो ऑटन समर के खत्म होने के बाद आता है। समर का जब डिपार्चर हो जाता है, प्रस्थान हो जाता है, तब ऑटन स्टार्ट होता है। इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, in dash new leaves and fruits come out on trees. इसका मतलब होता है किस सीजन में लीव्स और फ्रूट्स ट्रीज पे आने लगते हैं, किस सीजन में पत्तियां और फल पेड़ों पे लगने लगते हैं। तो ऑटन सीजन में लीव्स और फ्रूट्स ट्रीज पे लगने लगते हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑटन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ode to dash is an ode. इसका मतलब होता है कौन सी कविता, कौन सा पोएम एक ऑड है। तो ode to autumn जो पोएम है वह एक ऑड है। इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, autumn season conspires with the sun to dash with fruit. इसका मतलब होता है ऑटन सीजन सन के साथ कंस्पायरिंग करते हैं, विचार विमर्श करते हैं किस चीज़ के लिए। तो ऑटन सीजन सन के साथ विचार विमर्श करते हैं, कंस्पायरिंग करते हैं पेड़ों को फलों और फूलों से लोड कर देने के लिए, उन्हें ब्लेस कर देने के लिए। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, what has been referred to as close bosom friend of the maturing sun. इसका मतलब होता है इस पोएम में मेचरिंग सन के क्लोज बुजुम फ्रेंड के रूप में किसे बताया गया है, किसे दिखाया गया है। तो इस पोएम में मेचरिंग सन के क्लोज बुजुम फ्रेंड के रूप में ऑटन को दिखाया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है ode to autumn consists of dash. इसका मतलब होता है ode to autumn जो पोएम है इसमें कितने स्टंजा कंजिस्ट हैं, कितने स्टंजा मौजूद हैं। तो ode to autumn पोएम में तीन स्टंजा मौजूद हैं, थ्री स्टंजा मौजूद हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है each stanzas of ode to autumn consist dash. इसका मतलब होता है ode to autumn पोएम में जितने भी स्टंजा है उसमें कितना लाइन मौजूद है। तो ode to autumn पोएम के प्रत्येक स्टंजा में ग्यारह लाइन मौजूद है। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है a thing of beauty is a joy for ever is written by. इसका मतलब होता है a thing of beauty is a joy for ever ये जो रचना है किन की रचना है? तो ये रचना John Keats का है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है John Keats died at the age of dash. इसका मतलब होता है John Keats की मृत्यु किस एज में हुई? तो John Keats की मृत्यु 26 साल की एज में हुई। इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कीट्स वाज डैश पोएट। इसका मतलब होता है कीट्स किस प्रकार के पोएट थे? तो कीट्स एक रोमांटिक पोएट थे। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, और रोमांटिक। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है thou watchest the last oozings hours by hours is from. इसका मतलब होता है thou watchest the last oozings hours by hours, ये जो सेंटेंस है किस पोएम से लिया गया है, किस पार्ट से लिया गया है? तो इस सेंटेंस को ode to autumn पोएम से लिया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ode to autumn. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है to bend with apples the moist cottage trees is from. इसका मतलब होता है to bend with apples the moist cottage tree जो सेंटेंस है कहाँ से लिया गया है, किस पोएम से लिया गया है? तो इस सेंटेंस को ode to autumn पोएम से लिया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है dash died of tuberculosis at the age of 26। इसका मतलब होता है किनकी मृत्यु ट्यूबरक्लोसिस के कारण 26 साल की एज में हो गई। तो John Keats की मृत्यु ट्यूबरक्लोसिस के कारण, टीबी के कारण 26 साल की एज में हो गई। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, John Keats. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है ode to autumn is written in dash. इसका मतलब होता है ode to autumn पोएम कब लिखी गई? तो ode to autumn पोएम को सितंबर 1819 ईस्वी में लिखी गई थी। इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है ode to autumn is dash. इसका मतलब होता है ode to autumn पोएम क्या है? तो ode to autumn पोएम एक ओड है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है in ode to autumn Keats deals with dash in details. इसका मतलब होता है ode to autumn पोएम में John Keats ने डिटेल में किसके बारे में बताया है, विस्तार से किसके बारे में बताया है? तो इस पोएम में John Keats ने ऑटन के बारे में डिटेल में बताया है, ऑटन का विस्तार से जिक्र किया है। इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है the theme of autumn is dash. इसका मतलब होता है टू ऑटन जो पोएम है इसका थीम क्या है? तो इस पोएम का थीम है फुलफिलमेंट या मैच्योरिटी। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है who called ode to autumn Keats most satisfying of all the odes. इसका मतलब होता है किसने कहा कि ode to autumn जो पोएम है वो कीट्स के सभी ऑड्स में सबसे ज़्यादा सेटिस्फाइंग है, सबसे ज़्यादा संतुष्टि लायक है, संतोषजनक है। तो वर्ड्सवर्थ ने कहा था कि ode to autumn जो पोएम है वो कीट्स के सभी ऑड्स में सबसे अच्छा है, सबसे ज़्यादा सेटिस्फाइंग है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been personified in ode to autumn. इसका मतलब होता है ode to autumn पोएम में किसको पर्सनिफाइड किया गया है, किसका जिक्र किया गया है, किसका वर्णन किया गया है। तो ode to autumn पोएम में ऑटन को पर्सनिफाइड किया गया है, ऑटन का जिक्र किया गया है, ऑटन का वर्णन किया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है conspiring with him how to laud and bless is taken from. इसका मतलब होता है conspiring with him how to laud and bless, ये जो सेंटेंस है किस पोएम से लिया गया है, कहाँ से लिया गया है? तो conspiring with him how to laud and bless जो सेंटेंस है इसे ode to autumn पोएम से लिया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ode to autumn. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है and gathering swallows twitter in the skies is taken from. इसका मतलब होता है and gathering swallows twitter in the skies जो सेंटेंस है कहाँ से लिया गया है, किस पोएम से लिया गया है? तो इस सेंटेंस को ode to autumn पोएम से लिया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ode to autumn. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है season of mist and mellow fruitfulness is written by. इसका मतलब होता है season of mist and mellow fruitfulness जो सेंटेंस है इस सेंटेंस को किसने लिखा है, किसके द्वारा लिखी गई है? तो इस सेंटेंस को John Keats के द्वारा लिखी गई है। इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, John Keats. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है who sits carelessly on the granary floor in ode to autumn. इसका मतलब होता है ode to autumn पोएम में ग्रेनरी फ्लोर पे कौन केयरलेस होकर बैठी हुई है? तो ode to autumn पोएम में ग्रेनरी फ्लोर पे केयरलेस होकर बैठी हुई है एक विमेन, एक महिला। इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, विमेन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है swallows dash in the skies. इसका मतलब होता है स्वेलोज स्काई में क्या करते हैं? तो स्वेलोज स्काई में, आकाश में ट्विटरिंग करते हैं, चहचहाते हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ट्विटर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है John Keats belong to dash. इसका मतलब होता है John Keats कहाँ के रहने वाले थे? तो John Keats ब्रिटेन के रहने वाले थे, इंग्लैंड के रहने वाले थे, लंदन के रहने वाले थे। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ब्रिटेन।